कि बोर्ट की बैठक में 15 जून को बोर्ट की बैठक हुई थी उसमें प्रस्ताव पारित किया गया तो कि बाल रस्षण आजोग है उसका पत्र भी प्राप्त हुआ था और भी चीजें थे उसको हम लोगों ने फैसला लिया कि क्यों ना जो गैर मानता प्राद मदर से हैं उनका एक सर्वे कराया जाए प्रस्ताव सासन में गया सासन ने 30 अगस को उसकी नोटिफिकेशन जारी की 31 अगस को हम नों के पास विया जा इलादिकारियों के पास गया उन्होंने एक टीम गठित की SDM और BSA और DMO तीन लोग उ आएगा में तारौ उलूम् देवबंद के बारे में बोला गया कि वो मानता नहीं है तो मानता मदरसा बोड vivre से होना जरूरी नहीं है उनकी खुद की अपनी मानता होनी चाहिए जो उसका प्रोसीजर होगा मानता का अर्थ क्यों मदर्सा बोर्ड से मानता नहीं उनका जो और प्रोसीजर होगा मानता लेने का जो सरकार ने बनाई होगी उस हिसाफ से मदर्से काम कर रहे होंगे 156 साल से कोई मदर्सा काम कर रहा है देश के अंदर तो अचानक से illegal कैसे हो सकता है इसको भी समझना चाहिए तो मदर्सा बोर्ड का जो हमारा जो नियमावली है उसमें भी साफ सब्दों में उन मदर्सों का नाम लिखा हुआ है ऐसे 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 कुल दस मदर्से ऐसे हैं जो कि हमारे संकच हैं यह यह मदर्सा बोर्ड के नियमावली पे यह पोर्टल पे जा करके कोई भी जा करके देख सकता है जो गौर्मेंट कॉर्डरस पोर्टल पे हमारे लिखे ह हुए है उन्में दो नंबर पर एक्ट हैं और चार नंबर पर निमावली में लिखा हुआ है यह मदर से पेच नंबर 12 पे हिंदी में हैं और 27 तर उसे ऑगर यह उत्तर पदेश आ साधारन गजट है बाइस जुलाई दौर 16 का इसमें इन मदर्सों का पूरा नाम लिखा हुआ है दालूम देवबंद का नाम है नद्वा का नाम है और जो है मदर्सा अस्ट्रफिया है जमितुल फला है सुल्तान मदारिश है और जो हराम पुर्वाला मदर्सा आलिया इन सब मदर्सों का नाम लिखा हुआ है और साफ स दारु अलुम देवबंद के साड़े चार हजार से जादा मदसे पुर्देश में चल रहे हैं लंबे समय से चल रहे हैं और दूसरी बात कि दरजनु इनुर्ष्ट्री इस देश की ऐसी हैं जो दारु अलुम देवबंद के बच्चे पढ़े होते हैं उनका एडमिशन लेती हैं लगनों इनुर्ट्री ने हैं उपढ़े होते हैं मदर्से जो चल रहे हैं साथ सालों में नए बने हैं यह पहले से भी हैं मानता नहीं ले पाया थे उनकी भूमी क्या वहाल किया है उनका नीजी है या कि राय का है लिस्ट पे है उसके राबाँ उनका इन्सक्राइश literature कैसा है उनके विजली-पानी की वस्था कैसी है उनके बच्चे कितने हैं उनके टीचर्स कितने हैं वो कौन सा सिलेबर्स पढ़ा रहे हैंएं इन चीजों के लिए सिम्पल से ये डेटा कलेक्शन का काम ता एक डेटा प् काम कर रहे हैं बहुत गरीब इलाकों में जाकर कि जहां की पढ़ाई की बहुत दिकते वहां काम कर रहे हैं उन्मेंसे बहुत सारे मदरसे हम से जुड़ना भी चाहते हैं मानी मुखंद्री जी के नेदृत में लगातार मदर्सों के सिच्छा पे लगातार काम हो रहा है और पोर्टल की यरिये से मदर्सों का दूर्स्थी करण किया गया सारी मदर्सा पोर्टल पे आए आज हम दावे के साथ कह रहे हैं कि हमारे पास 16,513 की संख्या जो मानताव मद मदर्से हैं जिन में 5-6 मदर्सों को नदान मिलता है अब छोटी-छोटी चीज़ों पर मदर्सों पर उगलियां उठती है बाल पर पत्र आया तमाम चीज़ें होती है तो हम लोगों ने फैसला लिया कि एक सर्वे करा करके हमें डेटा दे और जमाना ट्रांस्पेरेंट है यहां हर चीज़ें ट्रांस्पेरेंट के साथ जो है पोटल पर दर्ज हो जाए कि हमारे गैर मानता प्राप अमारे बोर्ट से मानता प्राप नहीं है वो कितने मदर्से ऐसे हैं तो उसकी संख्या लगभख को व्युष पाने की सम्हावना है लेकां अंतिन संख्या एक्जे इंद्रमोदी का संसदिय छेत्र वारांसी, बाबा काशी विश्वनात मंदर, हिंदू विश्व वध्यालय, बेगम अक्तर और उस्ताद बिस्मिल्लाखा की वज़े से तो मश्खूर ही है। साथ ही इस शहर में बहुत कुछ ऐसा है जो गंगाजमुनी तहजीब की जहांकी प्रस्तत कहता है। और इसकी मिसाल है वारांसी के अरदली बाजार में स्थित खानम जान अरवी मदर्सा। इस मदर्से के छात्र छात्राएं उर्दू ही नहीं संस्कृत में भी सक्षा हासल कर रहे है। इंग्लिष, होम साइंस, साइंस, हमाज चास, नादी चास, संस्क्रिट नहीं सब पढ़ा जाता है। टीखने को तो हमें बहुत अच्छा लगता है। मैं अच्छा समझाती हैं, हम लोगों समझ में आता है। यहां मुसलिम बच्चों के एक हाथ में कुरान और डूसरी हाथ में कंप्यूटर है इसके अलावा यहां बच्चों को उर्दू, अंग्रेजी, फार्सी, अर्भी और हिंदी पढ़ाई जा रही है काफिज आदर से सीखने भी मेंगा है, इसमें बहुत अच्छा भी लगता है और काफिज और पसंद दिये मुझे मैसेज यही जाएगा कि संस्कीत सिखना थी अच्छी बाट है और इसमें कोई हिंदू, पुस्लिम का वो दी है, हर्दिकी को सिखना चाहिए सर्वे भॉन्तु, सुखिनम, सर्वे संतु, निर्मया, सर्वे भ्यादरी, पश्यतु, मा, तश्य दुख्यु, भागवते इस अनोखी मदर्से में सिर्फ मुस्लिम ही नहीं, बल्कि हिंदू बच्चे भी सक्षा ग्रहर करते हैं मदर्से में संस्कृत के सिक्षकों को भी रखा गया है, ताकि बच्चे संस्कृत में सिक्षा प्राप्त कर सकें